बच्चों, Chandra Classes की तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएँ। आज विशेष तौर पर मैं आपसे GIC मेंस के विषय में बात करना चाहता हूँ। GIC मेंस का सिलेबस आपने देखा होगा, उसमें फर्स्ट पार्ट में सामान्य जानकारियाँ हैं और सेकंड पार्ट में निबंध है। एक बात और स्पष्ट कर दें कि अभी प्री का रिजल्ट आया नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी आने वाला है और प्री का रिजल्ट आने के बाद ही मेंस की आप तैयारी करें, ये बहुत उचित नहीं लगता। आप मेंस के लिए पढ़ना शुरू कर दें। और जैसा कि आप जानते हैं कि निबंध जो है वो एक चिंतन प्रधान होना चाहिए। मैंने आपसे कहा कि सबसे पहले आप ये जान लें कि निबंध कैसे लिखा जाता है और निबंध को अनिवार्यतः आपके पाठ्यक्रम में, आपके सिलेबस में निबंध को अनिवार्यतः क्यों रखा गया है। देखिए, निबंध गद्य की एक ऐसी विधा है, अकेली ऐसी विधा है जिसमें भाषा होता है, भाषा होती है, आपका चिंतन होता है और शैली होती है। यानी भाषा, शैली और आपका चिंतन। निबंध को वैचारिक होना ही चाहिए। यहाँ भाषा और चिंतन के बीच कोई बिचौलिया नहीं होता। ये कोई कहानी नहीं है, उपन्यास नहीं है, ये नाटक नहीं है। निबंध अकेली ऐसी विधा है जिसमें आपका चिंतन होता है, आपकी भाषा होती है, आपके विचार होते हैं और शैली होती है। अब हम सीधे-सीधे आपसे बात करना चाह रहे हैं कि निबंध कैसे लिखा जाए। देखिए, निबंध लेखन एक ऐसी विधा है जिसमें आप चाह कर भी अपनी पर्सनालिटी को, अपने व्यक्तित्व को छुपा नहीं सकते। सामान्यतः निबंध में बहुत अधिक नंबर भी मिलता है और बहुत कम नंबर भी मिलता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप जान लें कि निबंध का शिल्प कैसा होना चाहिए, निबंध का स्केलेटन कैसा होना चाहिए। देखिए, पहला पैराग्राफ, निबंध का पहला पैराग्राफ, दूसरा, तीसरा और चौथा। पहला पैराग्राफ सैद्धांतिक होता है, पहला पैराग्राफ सैद्धांतिक होता है। दूसरा पैराग्राफ व्याख्यात्मक होता है।
तीसरा पैराग्राफ तुलनात्मक होता है। चौथा पैराग्राफ निष्कर्ष। देखिए, निबंध में जो भी टॉपिक दिए जाते हैं आपको, आयोग आपके अपने विचार और आपके आपके अपने सुझाव भी वो जानना चाहता है। आप नहीं जानते कि निबंध में यदि आपको 75 प्रतिशत नंबर मिलता है तो आयोग में आपकी कॉपी सुरक्षित रखी जाती है और आने वाली वर्कशॉप में उसे पढ़ा जाता है। इसलिए आपके चयन में इसकी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। निबंध का पहला पैराग्राफ जैसा कि मैंने लिखा है, सैद्धांतिक होना चाहिए। यानी पूरे निबंध में आपको क्या लिखना है उसका एक संक्षेप पहले पैराग्राफ में होना चाहिए। पहला पैराग्राफ बहुत बड़ा नहीं होता, यहाँ शैली समास होती है। समास शैली का मतलब क्या होता है कि एकदम सूत्रात्मक शैली जिसको आप कहते हैं। तो पहला पैराग्राफ जो होता है पूरे के पूरे निबंध का संक्षेप होता है। आप ये पहले पैराग्राफ में बताते हैं कि हम आगे पूरे निबंध में क्या कहना चाह रहे हैं। इसीलिए पहले पैराग्राफ को सैद्धांतिक पैराग्राफ कहा जाता है। पहले पैराग्राफ की शैली समास शैली होनी चाहिए, सूत्रात्मक शैली होनी चाहिए, भाषा परिष्कृत परिमार्जित तत्समनिष्ठ होनी चाहिए और पहले पैरा, पैराग्राफ का आकार जो है वो औसत होना चाहिए। ध्यान रहे, आपको ढाई तीन सौ शब्दों में निबंध लिखना है। अब आता है आपका दूसरा पैराग्राफ। दूसरे, दूसरा पैराग्राफ व्याख्यात्मक होता है, यानी पहले पैराग्राफ में जो मुद्दे आपने उठाए हैं, पहले पैराग्राफ में जो बातें आपने कही हैं, उसकी व्याख्या, उसका एक्सप्लेनेशन आप दूसरे पैराग्राफ में करेंगे। दूसरा पैराग्राफ पहले पैराग्राफ से बड़ा होगा, यानी पहले पैराग्राफ की अपेक्षा दो गुना या ढाई गुना पहले पैराग्राफ को होना चाहिए। ध्यान रहे, सॉरी, ध्यान रहे कि दूसरे दूस, दूसरे पैराग्राफ के वाक्य छोटे छोटे हों और पहले पैराग्राफ में उठाए गए मुद्दों को ही आप दूसरे पैराग्राफ में डिस्कस करें। इसीलिए दूसरा पैराग्राफ पहले पैराग्राफ की अपेक्षा दो गुना या ढाई गुना होता है।
अब बारी आती है तीसरे पैराग्राफ की। जो भी बातें आपने दूसरे पैराग्राफ में कही हैं, जो भी विचार आपने व्यक्त किए हैं, उसकी तुलना आप तीसरे पैराग्राफ में करेंगे। यानी जो बात आपने कही है, अगर कहीं से उसका कंपैरिजन हो सकता है, कहीं से उसकी तुलना हो सकती है, किसी विचारक से, किसी चिंतक से, किसी और विद्वान से, यदि उसकी तुलना हो सकती है, या कहीं और किसी भाषा के किसी भी विचारक से उसकी तुलना हो सकती है, तो कृपया ये तुलना तीसरे पैराग्राफ में ही करें। इसीलिए इसको कंपैरेटिव पैराग्राफ कहा जाता है। एक बात का ध्यान रहे, जो बात जिस पैराग्राफ में कहनी है उसको उसी पैराग्राफ में कहें। कभी-कभी होता है कि जो बातें हमको पहले पैराग्राफ में कहनी चाहिए हम दूसरे में कह देते हैं, जो बातें हमें दूसरे में पैरा, पैराग्राफ में कहनी चाहिए वो हम तीसरे में कह देते हैं, और जो तीसरे में कहनी चाहिए वो चौथे में कह देते हैं। तो बातें हम सब कहते हैं, लेकिन क्रम बिगड़ जाता है और हमें नंबर नहीं मिलता। इसीलिए क्रम का ध्यान जरूर रखें। यानी पहला पैराग्राफ सैद्धांतिक होना चाहिए, दूसरा पैराग्राफ चिंतन परक होना चाहिए, आपके अपने विचार होने चाहिए। फैलाव इसका ज़्यादा होता है, पहले पैराग्राफ की अपेक्षा बड़ा होता है ये पैराग्राफ। और तीसरे पैराग्राफ में अपनी कही हुई बातों की आप तुलना करते हैं, वो किसी भी भाषा का विचारक हो, चिंतक हो, कोई विद्वान हो, उसकी तुलना आप तीसरे पैराग्राफ में करेंगे। अब तीन काम आपके समाप्त। पहले पैराग्राफ में आपने मुद्दे उठाए, दूसरे पैराग्राफ में आपने डिस्कस किया, और तीसरे पैराग्राफ में आपने तुलना कर दी। अब बारी आती है चौथे पैराग्राफ की। चौथे पैराग्राफ को लिखते समय आप एक बार पहले पैराग्राफ को जरूर पढ़ें। इससे यह पता चल जाएगा कि जहां से जहां को चले थे हम वहीं पहुंचे या हम कहीं भटक गए। इसीलिए चौथा और अंतिम पैराग्राफ जो होता है आपका अपना सुझाव होता है। उसमें दिए हुए टॉपिक पर आप क्या निर्णय लेते हैं, क्या सुझाव देते हैं, अपनी तरफ से आप क्या कहना चाहते हैं, ये चौथे पैराग्राफ में होना ही चाहिए। इसीलिए चौथे पैराग्राफ की भाषा, चौथे पैराग्राफ की शैली पहले पैराग्राफ की तरह ही होनी चाहिए। इसलिए कि अंतिम पैराग्राफ आपके अपने सुझाव का पैराग्राफ होता है। तो इस तरीके से हमने आपको बताया कि निबंध कैसे लिखा जाए। पहले क्या था कि मैटर के आधार पर नंबर मिलता था, लेकिन आज मार्केट में इतना मैटर है, इंटरनेट पर है, किताबों की दुकान पर है, फोटो स्टेट की दुकानों पर है, तो इतना मैटर आ गया है मार्केट में कि अब सिर्फ मैटर के आधार पर नंबर देंगे वो, तो मैटर तो सबके पास में है। यही कारण है कि जब आयोग की वर्कशॉप चलती है तो उसमें डिसाइड किया जाता है कि निबंध कैसे लिखें, और निबंध का स्केलेटन यही होना चाहिए। पहला पैराग्राफ औसत आकार का, दूसरा पैराग्राफ पहले पैराग्राफ का दो गुना या ढाई गुना, तीसरा पैराग्राफ आकार में पहले पैराग्राफ की तरह ही होगा, थोड़ा बढ़ सकता है। अंतिम पैराग्राफ, जैसा कि मैंने कहा भी कहा भी आपसे कि आपके विचार होंगे, आपका चिंतन होगा और आपके अपने सुझाव होंगे। इस तरीके से कोई भी टॉपिक हो, चाहे साहित्य और समाज हो, साहित्य और संस्कृति हो, महिला सशक्तिकरण हो, आपदाओं पर हो, ठीक है, तो जितना भी मैटर है आपको दिया जाएगा, आपसे डिस्कस किया जाएगा, लेकिन इस बात का बराबर ध्यान रहे कि जो बात जहां कहनी है बातें वहीं कही जाएं, डिसऑर्डर ना हो। जैसे आंख नाक कान मुंह बहुत सुंदर है, नाक ऊपर चली जाए, आंख नीचे चली जाए, तो सारे अंग सुंदर होने के बावजूद आप विकृत दिखेंगे। ठीक वही स्थिति निबंध की है। तो इस बात के प्रति आप सजग रहें, जहां भी हैं आप, आपके सामने टॉपिक रखे जाएंगे, उन पर हम आपसे हम आपसे बातें करेंगे। आप अपने सुझाव, अपने तर्क भी हमें दे सकते हैं। और कृपया निबंध लिखकर आप हमें भेजें। अमूमन होता क्या है कि बच्चा जो निबंध है वो बस सीधे परीक्षा में लिखता है। निबंध के लिए वो लिखकर दिखाने का प्रयास नहीं करता। आजकल जमाना हो गया है वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्रों का, तो ऐसे में बच्चा निबंध में भी वही बात दिमाग में रखता है कि इसको हम सीधे सीधे लिखेंगे जाकर के एग्जामिनेशन हॉल में। इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है, सुझाव भी है, और अगर मैं एक शिक्षक हूं तो आपको मेरा आदेश भी है कि जो प्रारूप मैंने बताया है GIC मेंस का जो सेकंड पार्ट है, निबंध कैसे लिखें, पहला पैराग्राफ सैद्धांतिक, दूसरा व्याख्यात्मक, तीसरा तुलनात्मक, चौथा निष्कर्ष। और एक अंतिम बात, कृपया निबंध लेखन में बायस न हो, किसी विचारधारा विशेष से आप पोषित ना हो, एक संतुलन बनाने का प्रयास करें, क्योंकि संतुलन ही सौंदर्य है। इसलिए यदि आप किसी विचार विशेष से प्रभावित हैं तो प्रभावित होना एक अलग चीज होती है, लेकिन लेखन में संतुलन बनाना एक दूसरी चीज होती है। इसलिए आज हमने आपसे बात की और मैं इस बात से पूरी तरह सहमत हूँ, और हमने कंपटीशन की दुनिया देखी है, और तब मैं आपसे कह रहा हूँ कि निबंध को लिखकर पढ़ें। आपसे डिस्कस किया जाएगा, आपके सामने टॉपिक रखे जाएंगे, एक एक टॉपिक, दो दो टॉपिक, ये सारी चीज़ें रखी जाएंगी आपके सामने। फर्स्ट पेपर में, फर्स्ट पार्ट में जो सारांश है, संक्षेपण है, वो भी, उस पर भी आपसे बात की जाएगी, और भी जितनी विभिन्न चीज़ें हैं उस पर भी आपसे बात की जाएगी। लेकिन मेरा ये मानना है कि मेंस की तैयारी के लिए आप रिजल्ट का इंतज़ार ना करें। विशेष रूप से मैं हिंदी विषय की बात कर रहा हूँ, है ना, मेरा उससे जुड़ाव रहा है, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप प्रतीक्षा ना करें कि रिजल्ट आएगा, आप तैयारी जारी रखें। नहीं होता तो तैयारी कभी खराब नहीं होती, हो जाता है, आप पहले से तैयार रहें। नहीं तो रिजल्ट आने के बाद आप दस जगह भटकते हैं और फिर वही किताबें पढ़ना शुरू करते हैं, अपने टीचर से आपको डिस्कस करने का वक्त बिल्कुल नहीं मिलता। इसलिए खूब पढ़ें। और मैं Chandra Classes की तरफ से आपको फिर बहुत सारी शुभकामनाएँ दे रहा हूँ और ध्यान रहे हमारे बताए गए प्रारूप को आप ध्यान में रखिएगा। मैं बोल इसलिए दे रहा हूँ कि लेखन में हो सकता है कि आपकी समझ में ना आ रहा हो ब्लैक बोर्ड पर, तो इसलिए मैंने कहा कि निबंध विचारात्मक होना चाहिए, चिंतन परक होना ही चाहिए। यहाँ भाषा होती है और आपका चिंतन होता है, इसमें कोई बिचौलिया नहीं होता। इसलिए चाह कर भी आप कभी भी अपने विचारों को, आप कभी भी चाहकर भी अपने विचारों को छुपा नहीं सकते। और जैसा कि मैंने कहा कि आपका व्यक्तित्व जो है वह निबंध लेखन में दिखता ही है और उसी व्यक्तित्व की परीक्षा के लिए निबंध लेखन को अनिवार्य कर दिया गया है। तो बच्चों, बहुत सारी शुभकामनाएँ। हमारे बताए गए प्रारूप को ध्यान रखिएगा। जो बात जिस पैराग्राफ में कहनी है उसी पैराग्राफ में कहें आप। कहीं।